Hey guys, thank you so much for coming back. कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे? मेरा नाम है Sunil Adhikari. चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आज के वीडियो में SSC Stenographer Examination क्या होता है उससे रिलेटेड ए टू जेड पूरी डिटेल आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पर एग्जामिनेशन नेम SSC steno बोलते हैं या फिर इसको हम स्टेनोग्राफर बोलते हैं। ये एग्जामिनेशन लेता कौन है? ये एग्जामिनेशन एसएससी लेता है, जो कि CHSL, CGL, GD constable वगैरह का एग्जामिनेशन भी लेता है। एग्जामिनेशन का लेवल की अगर हम बात करें तो नेशनल लेवल का ये एग्जामिनेशन है। That means India के आप किसी भी कोने में रहते हो, आप इस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं और ये एग्जामिनेशन दे सकते हैं। ये एग्जामिनेशन हमारा ऑनलाइन होता है, आपको सेंटर अलॉट होते हैं, सेंटर पे जाकर आप ये एग्जामिनेशन देते हैं। एग्जामिनेशन की कैटेगरी की अगर बात करूं तो क्लास ट्वेल्थ पास कर कर आप ये एग्जामिनेशन दे सकते हैं। एग्जाम पर्पस क्या है? देखिए, अगर आपको group C, right, group C post या ग्रुप डी पोस्ट के लिए अप्लाई करना है या जॉब करनी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में, जो कि नॉन गैजेटेड ऑफिसर की ये पोस्ट निकलती है ministries of department of government of India के अंदर में, सो आप स्टेनो के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही रेपुटेटेड जॉब है, वन ऑफ द मोस्ट देखिए लुक्रेटिव जॉब भी है, मतलब बहुत अच्छी सैलरी आप अर्न कर सकते हैं और ट्वेल्थ पास आउट के बाद ही आप अपनी गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं ग्रेड सी और ग्रेड डी में, राइट। स्टेनो की पोस्ट होती है टाइपिंग वगैरह के लिए, राइट। चलिए, एलिजिबिलिटी क्या है यहाँ पर? Only those candidate who have required skill in stenography. देखिए, यहाँ पर आपको स्टेनो uh, की समझ होना चाहिए, स्टेनोग्राफी में आपका कोई ना कोई सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए, आपको समझ होनी चाहिए अगर आप इस एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं, राइट। एग्जामिनेशन में दो स्टेजेस होती है, एक तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, ऑनलाइन टेस्ट होता है, दूसरा एक स्किल टेस्ट भी होता है जहां पर आपकी स्टेनो की स्पीड देखी जाती है। एग्जामिनेशन दो घंटे का रहता है, नेगेटिव मार्किंग पॉइंट टू फाइव की रहती है। डिटेल जानकारी या ऑफिशियल वेबसाइट की अगर हम बात करें तो S S C dot nic dot in है, जहां से आप एप्लीकेशन को फॉर्म फिल कर सकते हैं। अच्छा, अगर डेट की बात करें तो एग्जामिनेशन कब होगा, अभी हाल ही में कोई डेट रिलीज़ नहीं हुई है, अनाउंस नहीं हुई है। जैसे ही होती है हमारे Telegram Group में हम अपलोड कर देते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। जैसे ही लेटेस्ट नोटिफिकेशन आता है हम वहाँ पर अपलोड कर देते हैं, राइट। चलिए, एलिजिबिलिटी की बात करूं तो ग्रेड सी के लिए 18 से 30 साल की एज लिमिट है, ग्रेड डी के लिए 18 से 27 की एज लिमिट है आपकी। दोनों ही ग्रेड में से कोई से भी ग्रेड आप चूज कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करूं तो ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए, परसेंटेज मैटर नहीं करती है, स्ट्रीम भी मैटर यहाँ पर नहीं करती है, राइट। सैलरी स्ट्रक्चर आप देख सकते हो बच्चा, बहुत ही बेहतरीन सैलरी स्ट्रक्चर है, राइट। बेसिक पे देख सकते हो, पे बैंड देख सकते हो, इनिशियल सैलरी देख सकते हो, बेसिक सैलरी देख सकते हो, 14,500, 7,600, राइट। सो बहुत ही अच्छी है, बहुत ही आगे जाके प्रमोशन होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, आगे जाके सैलरी इंक्रीज़ होने के चांसेस भी काफ़ी रहते हैं और सेवन्थ पे कमीशन के बाद ये सैलरी और भी ज़्यादा हो जाती है आपकी, राइट। चलिए एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करूं, जो ऑनलाइन हमारा टेस्ट होता है वहां पर तीन सेक्शन आते हैं। पहला आता है जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग का, 50 क्वेश्चन आते हैं 50 मार्क्स के। दूसरा आता है जनरल अवेयरनेस का, जिसको हम जीके भी बोलते हैं, 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। इंग्लिश हमारी 100 क्वेश्चन आते हैं 100 मार्क्स के। सो 200 क्वेश्चन हो गए हमारे, 200 क्वेश्चंस हो गए हमारे और 200 मार्क्स का हमारा पेपर रहता है। नेगेटिव मार्किंग 0.25 की है बच्चों, राइट। और हर राइट आंसर का आपका आ, जो एक मार्क्स मिलता है और हर रॉन्ग आंसर का 0.25 डिडक्ट हो जाता है। कोई क्वेश्चन अगर आप छोड़ के आते हैं तो वहाँ पर कोई मार्क्स आपका डिडक्ट नहीं होता है। स्किल टेस्ट में क्या होता है, देखिए, candidate for this stage are shortlisted based on the performance in the skill test. यहाँ पर स्किल टेस्ट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Candidates will be given one dictation for ten minutes in English और हिंदी। आपको एक जो बंदा होगा वहाँ पर आपको बोलेगा, मतलब आपको आ, वो चीज़ डिक्टेट करेगा इंग्लिश या फिर हिंदी, जो भी लैंग्वेज आपने चूज़ करी होगी, और आपको वो चीज़ टाइप करनी पड़ेगी hundred words per minute for the post of stenographer grade C. अगर आप ग्रेड सी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 10 मिनट में जो भी वहाँ का एग्जामिनर आपको बोलेगा लिखने के लिए, टाइप करने के लिए सॉरी, वो आपको 100 वर्ड्स पर मिनट में टाइप करना पड़ेगा ग्रेड सी में, और 80 वर्ड्स पर मिनट टाइप करना पड़ेगा ग्रेड डी में, राइट। ग्रेड डी में थोड़ा सा कम स्पीड है, ग्रेड सी में थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड है, क्योंकि यहाँ पर पोस्ट ग्रेड सी थोड़ी हायर होती है, ग्रेड डी थोड़ी कम होती है, राइट। चलिए, और ये हमें कंप्यूटर में टाइप करना पड़ता है, यहाँ तक क्लियर हो रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं सिलेबस की तरफ। सिलेबस आपकी स्क्रीन पे है बच्चों, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, नहीं तो हम ये जो पीडीएफ है हमारे Telegram Group में अपलोड करते हैं, वहाँ से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। चलिए देखिए, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की बात करूँ तो एनालॉजीज है, स्पेस विजुअलाइजेशन है, एनालिसिस है, डिसीजन मेकिंग है, डिस्क्रिमिनेटिंग ऑब्जर्वेशन है, अर्थमेटिक रीजनिंग है, अर्थमेटिक नंबर सीरीज है, सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंसेस है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, जजमेंट है, विजुअल मेमोरी है, रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट है। तो आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये सारे सेक्शन आपको देखने का मौका मिलता है। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो यहाँ पर sports, history, culture, geography, economic, यहाँ पर आपको एक तो स्टैटिक जीके करनी पड़ती है और एक करंट अफेयर्स भी आपको प्रिपेयर करनी पड़ती है, राइट। इंग्लिश लैंग्वेज की अगर बात करूँ तो सिनोनिमस, एंटोनिमस, सेंटेंस का स्ट्रक्चर ठीक करना, यूसेस ठीक करना, ये सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मौका मिलता है, राइट। तो उम्मीद कर रहा हूँ बच्चा लोगों, यहाँ पर आज का वीडियो हमारा समाप्त होता है। जितने भी सेक्शन थे मैंने आपको सिलेबस डिटेल वे में समझा दिया है, प्लस आप ये पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं हमारे Telegram Group से। एग्जामिनेशन पैटर्न हमने क्लियर कर लिया है। स्टेनो की बहुत ही अच्छी पोस्ट है, मिनिस्ट्रीज ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में ये पोस्ट होती है ग्रुप सी और डी के लिए। आप इस पोस्ट के लिए क्लास ट्वेल्थ के बाद ही अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद कर रहा हूँ आज का सेशन वैल्यूबल रहा होगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी देना आएगा। Thank you so much.